हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। मैं हूं कोमल शर्मा और आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कार्बोहाइड्रेट पार्ट नंबर टू। पहले वीडियो में हमने प्रॉपर्टीज, क्लासिफिकेशन और मोनोसेकेराइड के बारे में सब कुछ पढ़ लिया था और आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं स्टीरियो आइसोमेरिज्म। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं with this topic that is stereo isomerism. हम देखने वाले हैं कि कार्बोहाइड्रेट के केस में ये जो टॉपिक है स्टीरियो आइसोमेरिज्म, इसको कैसे डील किया जाता है। तो चलिए बात करते हैं, शुरू करेंगे डेफिनेशन से कि स्टीरियो आइसोमेरिज्म क्या होता है। देखो, स्टीरियो आइसोमेरिज्म की बात यह है कि फॉर एग्जांपल आपके पास कोई भी मॉलिक्यूल है, ठीक है, इस मॉलिक्यूल के अंदर जितने भी कार्बन के एटम है या फिर जितने भी हाइड्रोजन के एटम है या फिर जितने भी एटम है उनका जो नंबर है वो सेम रहेगा, ठीक है। जितने भी बॉन्डेड एटम है यानी कि बॉन्ड से जितने भी एटम बाइंड हैं वो सेम रहेंगे, डिफरेंट हो जाता है अरेंजमेंट, तो उसको आप कहेंगे, उस प्रोसेस को आप कहेंगे स्टीरियो आइसोमेरिज्म। और जो ऐसी प्रॉपर्टी शो करते हैं उन्हें आप कहते हैं स्टीरियो आइसोमर, ठीक है। जैसे अगर मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पर बताऊं कि जैसे यहाँ कार्बन है, ठीक है, इस हम बात कर रहे हैं इस मॉलिक्यूल की, यहाँ कार्बन है और यहाँ है कुछ ऐसा एक इससे बॉन्डेड है, यहाँ पर भी कुछ ऐसा बॉन्डेड है और यहाँ पर कुछ इस तरीके से है और यहाँ पर भी कुछ इस तरीके से है, ठीक है। तो मैं कहूंगी कि इस पूरे मॉलिक्यूल में कार्बन का नंबर वन है, ठीक है, ये जो स्क्वायर मैंने बनाए हैं इनका नंबर टू है और ये जो अजीब सी स्ट्रक्चर मैंने ड्रॉ की यानी कि पेंटागन जो है इसमें ये दो है, ठीक है। तो इस तरीके से इस मॉलिक्यूल का जो फॉर्मूला है मैंने इस तरीके से ड्राइव कर दिया है। अगर मैं दूसरा ही यहाँ पर बना लेती हूँ तो मैं अगर कुछ ऐसा बनाऊं, कार्बन है, ठीक है, यहाँ स्क्वायर मैंने लिया है, यहाँ पर लिया है मैंने पेंटागन, यहाँ पर लिया है स्क्वायर और यहाँ पर भी मैंने लिया है पेंटागन, ठीक है। अगर मैं इसी तरीके से इसका भी फॉर्मूला डिराइव करना चाहूँ तो कार्बन का नंबर हो जाएगा वन, स्क्वायर को अगर टोटल में काउंट करूं तो एक दो बिल्कुल दो ही है और पेंटागन को अगर मैं काउंट करूं तो ये भी दो है, ठीक है। तो क्या आपको नहीं लगता कि इन दोनों मॉलिक्यूल का जो ये फॉर्मूला मैंने ड्राइव किया है वो सेम है? यहाँ पर भी कार्बन वन है, यहाँ पर भी स्क्वायर दो है, पेंटागन दो है, स्क्वायर दो है और पेंटागन दो है, ठीक है। यानी कि मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, बिल्कुल सेम है और इनसे जो बॉन्डेड ये एटम है ये भी सेम है सबके अंदर, लेकिन जो अरेंजमेंट है वो डिफरेंट हो गया है। यहाँ पर पेंटागन दोनों साइड में थे बट यहाँ ये इस साइड आ चुके हैं, यहाँ स्क्वायर दोनों ऊपर थे लेकिन अब ये साइड में है। तो इस तरीके से इन दोनों के अंदर अगर हम बात करें, ये तो मैंने आपको एक सिंपल सा एग्जाम्पल दिया है। अब स्टीरियो आइसोमेरिज्म को हम देखने वाले हैं कार्बोहाइड्रेट्स के अंदर, ठीक है।
तो ये जो प्रोसेस हुई है इसको बोलते हैं स्टीरियो आइसोमेरिज्म, और इन दोनों मॉलिक्यूल को हम कहेंगे कि ये एक दूसरे के स्टीरियो आइसोमर हैं। ठीक है, चलिए तो एक बार डेफिनेशन पर अगर बात करें तो Chemical Compound है same molecular formula, okay, and sequence of bonded atom but differ in the arrangement of their atom. यानी कि मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, बॉन्डेड एटम सेम है, बट जो अरेंजमेंट होता है एटम्स का वो डिफरेंट हो जाएगा, तो आप उसको स्टीरियो आइसोमेरिज्म कहेंगे। ठीक है, अब एक कंडीशन दी गई है कि stereo isomer are formed when one और मोर कायरल कार्बन प्रेजेंट, यानी कि जो स्टीरियो आइसोमेरिज्म है वो कब परफॉर्म हो सकता है, जब एक कार्बन के पास, यानी वो कार्बन जो है कायरल होना चाहिए। अब बात करते हैं कि कायरल का मतलब क्या है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास यहाँ एक कार्बन है और हमें पता है कि कार्बन चार कोवेलेंट बॉन्ड बना सकता है। अगर उसके चारों बॉन्ड पर अटैच होने वाला कोई भी ग्रुप या मॉलिक्यूल या फिर एटम डिफरेंट है तो वो कायरल है, अगर सेम है तो वो एकायरल है। यानी कि कैसे, मैंने यहाँ हाइड्रोजन अटैच कर दिया है, यहाँ पर OH कर दिया है, यहाँ ऑक्सीजन कर दिया है और यहाँ CH3। तो आप देख सकते हैं इस कार्बन से जितने भी एटम अटैच हैं वो सब डिफरेंट है, OH है, H, ऑक्सीजन, CH3 सब डिफरेंट है, तो ये एक कायरल कार्बन है। लेकिन अगर बात की जाए कि यहाँ पर एक कार्बन है, H है, यहाँ पर भी H है, यहाँ COOH है और यहाँ NH3 है, तो आप देख सकते हैं NH3 different है, COOH भी डिफरेंट है, बट ये जो दोनों ग्रुप है वो सेम हो चुके हैं, तो ये कार्बन कभी भी कायरल नहीं हो सकता। ठीक है, तो स्टीरियो आइसोमेरिज्म के लिए ये कंडीशन दी गई है कि स्टीरियो आइसोमेरिज्म जो है हमेशा तब परफॉर्म होगा जब उस मॉलिक्यूल के अंदर जो कार्बन है वो कायरल हो, उसके पास या तो एक कायरल हो या तो बहुत सारे कायरल हो। ऐसा ना हो कि इसके पास एक भी कायरल ना हो, या तो एक हो सकता है या बहुत सारे हो सकते हैं। ठीक है, और क्या होता है देखिए, all sugar except dihydroxy acetone, dihydroxy acetone को छोड़कर बाकी जितने भी शुगर के मॉलिक्यूल हमने पढ़े हैं मोनोसेक्राइड्स के अंदर या फिर पॉलीसेकेराइड में हम पढ़ेंगे, वो सब स्टीरियो आइसोमेरिज्म को परफॉर्म कर सकते हैं क्योंकि उनके पास कायरल कार्बन होता है, छोड़कर डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन को। वैसे इसका जो डायग्राम है वो पहले भी हमने किया है, एक बार मैंने यहाँ पर भी लिखा है, देख लीजिए। डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन जो होता है इसमें तीन कार्बन है, एक दो तीन। आप देख सकते हैं कि अगर मैं इस कार्बन की बात करूं तो इस कार्बन में दोनों सेम ग्रुप है, हाइड्रोजन हाइड्रोजन, तो ये कायरल नहीं है। अगर मैं इसकी बात करती हूं तो इसमें भी ये जो दो ग्रुप हैं ये सेम, यानी कि दो एटम सेम आ चुके हैं, तो ये भी कायरल नहीं है। और अगर मैं इस कार्बन की बात करूं तो इसमें भी दो के साथ में तो ऑक्सीजन जुड़ा है, तो ये भी कायरल नहीं है।
तो डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन में एक भी कायरल कार्बन नहीं होता है, इसलिए ये स्टीरियो आइसोमेरिज्म को परफॉर्म नहीं कर सकता। ठीक है, अब बात करें कि हम कैसे निकाल सकते हैं किसी भी मॉलिक्यूल के केस में कि वो कितने स्टीरियो आइसोमेरिज्म बना सकता है, तो इसका फॉर्मूला होता है टू द पावर एन, और यहाँ पर एन से मतलब है नंबर ऑफ कायरल कार्बन। जितने भी नंबर ऑफ कायरल कार्बन है इन्हें आप यहाँ पर रखें टू की पावर में और कैलकुलेट करेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि ये पर्टिकुलर मॉलिक्यूल कितने स्टीरियो आइसोमर फॉर्म कर सकता है। ठीक है, so this is about stereo isomerism. आगे बात करते हैं कि टाइप्स कितने होते हैं। तो देखो स्टीरियो आइसोमेरिज्म जो है, स्टीरियो आइसोमर जो होते हैं फर्दर दो टाइप के होंगे, डायस्टीरियोमर्स एंड इनेंशियोमर्स। इनेंशियोमर्स क्या होंगे, मिरर इमेज होते हैं, यानी कि जो दो मॉलिक्यूल हम देखने वाले हैं, जो दो Chemical Compound हम देखने वाले हैं, उसमें जितने भी कार्बन होंगे और उनसे बॉन्डेड जो एटम है सबकी पोजीशन डिफरेंट होगी, यानी वो एक दूसरे की मिरर इमेज होते हैं, बिल्कुल अपोजिट होते हैं। ठीक है, अगर ऐसा है तो आप कहेंगे इनेंशियोमर, लेकिन अगर ऐसा नहीं है, जितने भी Chemical Compound के अंदर कार्बन है उन सभी कार्बन के जो बॉन्डेड एटम या मॉलिक्यूल या फिर ग्रुप है वो सब डिफरेंट नहीं होते, कुछ एक डिफरेंट होते हैं, तो आप कहेंगे डाई स्टीरियो आइसोमर। ठीक है, डिफरेंस समझ आया इनेंशियोमर्स में और डाई स्टीरियो आइसोमर्स में। इनको आगे डिटेल में भी हम पढ़ेंगे। अब ये जो डाई स्टीरियो आइसोमर है ये फर्दर दो टाइप का होता है, cis and trans and epimers. देखिए सिस और ट्रांस का अगर मैं आपको बताना चाहूं तो देखिए कार्बन है यहाँ पर, यहाँ मैंने हाइड्रोजन लिया है, यहाँ पर भी हाइड्रोजन लिया है, यहाँ सी एच थ्री है और यहाँ पर सी एच थ्री है। ठीक है, इसी के साथ में एक और मॉलिक्यूल मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ एच है और यहाँ एच है, यहाँ सी एच थ्री है और यहाँ पर भी सी एच थ्री है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि इनका जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है वो सेम है, बॉन्ड के साथ में जो ग्रुप अटैच है वो भी सेम है, लेकिन अरेंजमेंट डिफरेंट है। तो पक्का ये स्टीरियो आइसोमर है। लेकिन सिस ट्रांस हम कब बोल सकते हैं, अगर कोई सेम ग्रुप मतलब साथ में आता है बिल्कुल इस तरीके से, ठीक है, और यहाँ पर भी साथ में है C H three C H three सारे साथ में है तो उसको कहेंगे आप सिस। लेकिन अगर वो अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं इस तरीके से, अगर वो अपोजिट डायरेक्शन में है तब आप कहेंगे इसको ट्रांस। ठीक है, अगर वो अपोजिट में होते हैं तो ट्रांस, अगर वो सेम साइड में होते हैं तो सिस आप कहेंगे। ठीक है, इस तरीके से हम बात कर सकते हैं सिस और ट्रांस की। आगे बात करें कि एपीमर्स क्या होते हैं। देखो डायस्टीरियोमर्स क्या होंगे, जब दो या दो से अधिक कार्बन जो होते हैं उनकी पोजीशन डिफरेंट होगी तो आप कहेंगे डायस्टीरियोमर। एपीमर क्या होगा, जब ओनली वन कार्बन पर चेंज होगा बाकी सब सेम रहेगा तो एपीमर कहेंगे, और अगर वो एपीमर साइक्लिक फॉर्म में हो जाए तो उसको एनोमर कहेंगे। ठीक है, अच्छे से समझ नहीं आया होगा कोई बात नहीं, आगे हम एग्जाम्पल के साथ में देखने वाले हैं तो आपको बिल्कुल डेफिनेटली अच्छे समझ आ जाएगा। चलिए बात करते हैं आगे।
देखिए, सबसे पहले बात करेंगे इनेंशियोमर्स की कि इनेंशियोमर्स क्या होते हैं। मैंने आपको पहले ही बताया है, when change occur at all position, जितने भी कार्बन एटम उसके पास हैं, अगर सभी की पोजीशन में चेंज है तो आप कहेंगे इनेंशियोमर, यानी कि वो एक दूसरे की बिल्कुल मिरर इमेज होते हैं। जैसे कि यहाँ बात करते हैं, ये डाई ग्लिसरल्डिहाइड है, ये एल ग्लिसरल्डिहाइड है। देखो यहाँ ऑक्सीजन है, लेकिन जैसे वो चेंज करेगा तो ये ऑक्सीजन इधर आ जाता है। यहाँ पर भी आप बात कर सकते हैं तो ये मिरर इमेज है। अगर बात करें यहाँ पर तो देखिए ये भी क्या है, इनेंशियोमर है। क्यों है? क्योंकि इस एटम की, इस कंपाउंड की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ कार्बन है, यहाँ कार्बन है, ठीक है। इसको जैसे ही चेंज किया गया तो उसका जो OH है, जो कि पहले राइट साइड में था, वो अब लेफ्ट साइड में आ चुका है, यानी ये एक दूसरे की मिरर इमेज हो चुके हैं। जैसे कि अगर हम अपने हाथ की बात करें तो ये हमारा जो हाथ है दोनों एक दूसरे की मिरर इमेज होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये भी मिरर इमेज होंगे। अब यहाँ पर दिया गया है डी और एल। इस डी और एल का मतलब क्या है, है ना। बात आती है कि यहाँ पर लिखा है डी ग्लिसरल्डिहाइड और यहाँ पर लिखा है एल ग्लिसरल्डिहाइड, इनका मतलब क्या होता है, यानी कि डी और एल का मतलब क्या है। देखिए डी और एल का मतलब इसने ये कहा है कि अगर जो कायरल कार्बन आपके पास है, उस कायरल कार्बन में OH की जो पोजीशन है उसको देखकर आप उसको डी और एल नोटिफिकेशन देंगे। कैसे? यानी अगर OH का जो है वो राइट साइड में होता है तो आप कहेंगे उसे डी, और अगर OH लेफ्ट साइड में होता है तो आप कहेंगे उसको एल। ठीक है, इतना सिंपल ही है कि अगर OH राइट साइड में है तो आप उस Chemical Compound को डी से रिप्रेजेंट करेंगे, स्टार्टिंग करेंगे, और अगर उसका OH लेफ्ट साइड में है तो आप उसे एल से नोटेशन करेंगे। ठीक है, अब बात आती है कि यहां पर तो एक ही कायरल कार्बन था, अगर हमारे Chemical Compound में एक से ज्यादा कायरल कार्बन हो तब हम किस बिहाफ पर डिसाइड करेंगे कि वो डी है या वो एल है। देखिए तो ये डायग्राम आप देख सकते हैं। सबसे पहले मुझे ये बताइए देखकर कि क्या इसमें, क्या ये इनेंशियोमर है या नहीं है। ठीक है, इनेंशियोमर क्या होता है कि सभी कार्बन की जो बॉन्डेड ग्रुप है उनकी पोजीशन डिफरेंट हो जाती है। जैसे अगर बात करें, देखिए ये कार्बन है, ये कार्बन है, ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन और ये कार्बन। ठीक है, इस कार्बन की बात करें तो OH राइट में है लेकिन यहाँ लेफ्ट में है, चेंज है। यहाँ ये लेफ्ट में है लेकिन यहाँ ये राइट में है, तो ये भी चेंज है। यहाँ ये राइट में है, ये लेफ्ट में है, तो ये पोजीशन भी चेंज है। यहाँ ये राइट में है, यहाँ लेफ्ट में है, तो यानी कि जितने भी कार्बन एटम हैं, जितने भी कायरल कार्बन एटम हैं, उन सभी के बॉन्डेड एटम की या फिर ग्रुप की पोजीशन चेंज है, तो ये इनेंशियोमर है। ठीक है, अब बात करते हैं कि ये डी और एल हम कैसे डिसाइड कर सकते हैं। तो अगर कार्बन ज्यादा है, एक से ज्यादा कायरल कार्बन है, तो आप डिसाइड करेंगे कि जो सेकंड लास्ट कार्बन है जो सेकंड लास्ट कायरल कार्बन है उस पर जो OH ग्रुप प्रेजेंट होगा उसकी पोजीशन को देखकर आप बताएंगे कि वो D है या L है। कैसे? देखो अगर यहाँ पर बात करते हैं तो ये राइट साइड में है, ठीक है, सेकंड कार्बन लास्ट सेकंड ये हुआ और इसमें ये राइट साइड में है तो ये D हो जाएगा। और इसकी अगर बात करें तो सेकंड लास्ट ये वाला कार्बन है और इसके पास जो OH है वो लेफ्ट साइड में है, तो इसे आप L ग्लूकोज कहेंगे, इसे आपने D ग्लूकोज कहा है, ठीक है, बात समझ आई। तो इस तरीके से अगर एक से ज्यादा कायरल कार्बन होते हैं तो आप उसमें D और L डिसाइड करेंगे सेकेंड लास्ट कार्बन से कि सेकेंड लास्ट कार्बन पर जो OH ग्रुप आया हुआ है वो राइट में है या लेफ्ट में है। तो इस तरीके से आप D और L बता सकते हैं। तो अभी हमने क्या किया है कि अगर OH जो होता है वो लेफ्ट साइड में है, अगर वो लेफ्ट साइड में है तो आप उसे L से नोटेशन देंगे। अगर OH राइट साइड में होता है, अगर OH राइट साइड में होता है तो आप उसे नोटेशन देंगे D से, ठीक है, आप उसे D से करेंगे, इस यहाँ पर L से करेंगे। और अगर ज्यादा कार्बन है तो आपको चेक करना है सेकंड लास्ट कार्बन, आप चेक करेंगे सेकंड लास्ट कार्बन के पास जो OH ग्रुप है उसकी पोजीशन को आप देखकर बताएंगे कि वो L होगा या D होगा, ठीक है। तो इतना ही सिंपल है इनेंशियोमर। तो बात समझ आई कि इनेंशियोमर्स क्या होते हैं। जब सभी कायरल कार्बन से बॉन्डेड एटम या ग्रुप जो हैं उनकी पोजीशन में अगर चेंज आता है तो आप उसे कहेंगे इनेंशियोमर, ठीक है। देखो अगर मैं इस कार्बन की बात करूं तो ये कायरल नहीं है, है ना। अगर मैं इसकी बात करूं तो ये भी कायरल नहीं है, तो इनकी पोजीशन में क्या डिफरेंट आएगा उससे हमें कोई मतलब नहीं है। हमें उस पूरे Chemical Compound में केवल कायरल कार्बन की पोजीशन देखनी है, यानी कि कायरल ये है, ये भी कायरल है, ये भी कायरल है, ये भी कायरल है, बस इनसे बॉन्डेड जो एटम या ग्रुप है हमें उनकी पोजीशन को देखना है टू चेक द इनेंशियोमर्स, ठीक है, ओके। आगे बात करते हैं डायस्टीरियो आइसोमर्स क्या होते हैं। देखो जब when change occur at one और more carbons but not at all carbon, यानी कि सभी कार्बन एटम की बात हम नहीं करेंगे, यानी सभी कार्बन जो कायरल कार्बन है उनमें चेंज नहीं होगा, कुछ एक में ही होगा, तो आप कहेंगे डायस्टीरियोमर। और अगर सभी में चेंज आ जाता है तो आप कहेंगे इनेंशियोमर, ठीक है। तो ये डायग्राम जो आपके सामने है इसमें अगर मैं बात करूं तो ये वाला जो ग्रुप है और ये वाला जो है दोनों कायरल नहीं है, ये भी कायरल नहीं है, तो हमें इनकी पोजीशन से कोई मतलब नहीं है। तो ये भी कायरल है, ये भी कायरल है, ये भी कायरल है, ये भी कायरल है, तो हमें बस इन चारों की बात करनी है, ठीक है। हमें बस इन चारों के बारे में देखना है कि इनसे जो बॉन्डेड एटम है उनकी कार्बन की या फिर एटम की पोजीशन चेंज है या नहीं है। तो देखिएगा अगर मैं फर्स्ट कार्बन की बात करती हूँ तो इसमें OH राइट साइड में है, इसमें OH जो है राइट साइड में है, इसमें लेफ्ट है, यानी कि यहाँ पर चेंज हुआ है तो उसको हम इस तरीके से मार्क कर लेते हैं। आगे बात करें अगर इस कार्बन की तो इसमें ये लेफ्ट साइड में है लेकिन यहाँ राइट साइड में है तो यहाँ पर भी चेंज है। ओके, अगर मैं इस थर्ड कार्बन की बात करती हूँ तो OH यहाँ पर भी राइट में है और यहाँ पर भी राइट में है, यानी कि ये इसकी पोजीशन में चेंज नहीं आया है। अगर फोर्थ कार्बन की बात करती हूँ तो OH यहाँ राइट में है और यहाँ पर भी OH राइट में है, तो इसमें भी कोई चेंज नहीं आया है। तो ये मिरर इमेज तो बिल्कुल भी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि हमने पढ़ा है कि मिरर इमेज हम तब चेक करते हैं, तब बोलते हैं जब सभी कायरल कार्बन जो हमारे पास हैं उनसे बॉन्डेड में जो ग्रुप या एटम है उनकी पोजीशन अगर डिफरेंट होती है। तो यहाँ पर चार कायरल कार्बन है, लेकिन चारों कायरल कार्बन से बॉन्डेड जो एटम या ग्रुप है उनकी पोजीशन चेंज नहीं हुई है, केवल दो की हुई है, इन दो की। तो बेटा ये क्या होंगे, इनएंशियोमर नहीं होंगे, ये डायस्टीरियोआइसोमर्स होंगे। ठीक है, तो इन्हें आप क्या कहेंगे, डायस्टीरियोमर्स, यानी कि हाँ। और डी और एल हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं, जो सेकंड लास्ट कार्बन है उसमें जो OH ग्रुप है वो राइट में है या लेफ्ट में है, उसके बिहाफ पर हम बता सकते हैं कि वो डी है या एल है। तो देखो यहाँ पर राइट में है यानी कि ये डी है, और यहाँ पर भी राइट में है यानी कि ये भी डी है, तो दोनों ही डी है, ये डी ग्लूकोज है और ये डी एल्ट्रोज है। ठीक है, इसकी बस इन दो पोजीशन में चेंज होता है। So so these two are diastereoisomers. ठीक है, आगे बात करते हैं कि ये जो डायग्राम आपके सामने है ये बहुत अच्छा डायग्राम है, इससे हमारे दो कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। तो सबसे पहले आपको केवल ये वाला पार्ट देखना है इधर, इसको भी फिलहाल के लिए भूल जाएं, बस इतनी बात करते हैं। यहां पर अगर मैं बात करूं तो देखिए कायरल कार्बन ये है, मतलब ये तो कायरल नहीं है क्योंकि इस पा, इसके पास तीन ही एच है, कोई भी अलग अलग ग्रुप नहीं है, और ये भी कायरल नहीं है तो इससे हमें कोई मतलब नहीं है, है ना। ये भी कायरल नहीं है, ये भी कायरल नहीं है तो इससे हमें कोई मतलब नहीं है, यानी कि इसके पास केवल दो ही ऐसे कार्बन के एटम हैं जो कि कायरल हैं। ठीक है, तो अगर मैं फर्स्ट की बात करती हूँ तो बी आर यहाँ राइट साइड में है और यहाँ लेफ्ट में है, यानी कि यहाँ चेंज हुआ है। और अगर मैं इसकी बात करती हूँ तो देखो यहाँ जो ओ एच है वो लेफ्ट में है, यहाँ राइट में है। ठीक है, तो इसके पास दो ही कायरल कार्बन है और दोनों कायरल कार्बन से जो एटम या ग्रुप अटैच है वो डिफरेंट है, तो यानी कि ये इनएंशियोमर हो जाएंगे। हमने यही तो पढ़ा है इनएंशियोमर में कि जितने भी कायरल कार्बन हैं उनसे बॉन्डेड एटम और ग्रुप की पोजीशन अगर चेंज है तो वो इनएंशियोमर है। तो इसमें दो ही कायरल कार्बन है और दोनों की पोजीशन में डिफरेंस है, तो ये दोनों इनएंशियोमर है एक दूसरे के। ठीक है, अब इसको अगर भूल जाए, यहां पर बात करें तो देखते हैं ये कायरल नहीं है, इससे हमें कोई मतलब नहीं है, ये भी कायरल नहीं है, इससे हमें कोई मतलब नहीं है, ये दोनों कायरल है। तो इनकी पोजीशन को देखते हैं। देखो यहाँ पर बी आर राइट में है, यहाँ बी आर लेफ्ट में है, यानी कि चेंज है। यहाँ पर राइट में है और यहाँ पर लेफ्ट में है, तो इन दोनों की पोजीशन भी चेंज है, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों की पोजीशन में चेंज आया है, दो ही कायरल कार्बन है, दोनों से बॉन्डेड एटम जो ग्रुप है उनकी पोजीशन चेंज है, तो ये भी इनएंशियोमर है। बात समझ आई? यानी ये दोनों एक दूसरे के इनएंशियोमर है और ये दोनों एक दूसरे के इनएंशियोमर है, क्योंकि बिल्कुल मिरर इमेज होते हैं, ठीक है। एक कॉन्सेप्ट हमने अपना यहाँ से क्लियर कर लिया है, इनएंशियोमर्स क्या होते हैं। किसी भी Chemical Compound में जितने भी कायरल कार्बन हैं, उन कायरल कार्बन से जो बॉन्डेड एटम या ग्रुप हैं, अगर उन सभी की पोजीशन एक दूसरे से डिफरेंट है तो उसे आप कहेंगे इनएंशियोमर। चलिए तो अभी बात करते हैं कि ये जो फर्स्ट वाला है, ये जो फर्स्ट हमने लिया था, अगर हम इसे कंपेयर कर लेते हैं इसके साथ में, ठीक है, ये तो इसका इनएंशियोमर है। अगर मैं इसको इससे कंपेयर ना करके इससे कंपेयर करूं तो देखते हैं कि ये कैसे आ, क्या कुछ हमारा होगा। तो ये कायरल नहीं है, ये भी कायरल नहीं है, ये भी कायरल नहीं है, ये भी कायरल नहीं है, तो इनसे कोई मतलब नहीं, बस कायरल दो हैं। तो यहाँ बी आर राइट में है, यहाँ पर भी बी आर राइट में है, तो यानी इसमें भी कोई चेंज नहीं आया है। लेकिन यहाँ जो ओ एच है वो लेफ्ट में है और यहाँ ओ एच राइट में है, यानी दो कायरल कार्बन है और दो कायरल कार्बन में से केवल एक कायरल कार्बन से जो एटम या ग्रुप बॉन्डेड है वो डिफरेंट है। और हमने पढ़ा है इसको कहते हैं डायस्टीरियो आइसोमर्स, यानी अगर एक या एक से ज्यादा कायरल कार्बन की पोजीशन में चेंज आता है तो उसे आप डायस्टीरियो आइसोमर्स कहते हैं। तो ये दोनों एक दूसरे के स्टीरियो आइसो, आइसोमर्स होंगे, ठीक है। अब बात करें अगर मैं इसको कंपेयर करना चाहूं इसके साथ में, तो ये भी डायस्टीरियो आइसोमर होगा। कैसे? देखो इसकी बात करते हैं, बी आर यहाँ राइट में है लेकिन यहाँ लेफ्ट में है, चेंज आया है, और यहाँ ये राइट में है, यहाँ भी राइट में है, यानी कि दो कायरल कार्बन है, केवल एक में ही चेंज है, तो ये डायस्टीरियो आइसोमर्स हो जाएंगे। तो इस तरीके से हम समझ चुके हैं कि इनएंशियोमर और डायस्टीरियो आइसोमर्स में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। दोनों के डिफरेंस को हम अच्छे से जान चुके हैं कि क्या डिफरेंस होता है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर, जो कि है एपीमर्स, ठीक है। एपीमर्स किसका टाइप था? डायस्टीरियो आइसोमर्स को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया था, cis and trans and epimers. अभी हम बात कर रहे हैं एपीमर्स की। तो डायस्टीरियो आइसोमर्स में हमने पढ़ा है कि जितने भी कार्बन है, जितने भी कायरल कार्बन है किसी भी Chemical Compound में, अगर उन सभी कायरल कार्बन से बॉन्डेड एटम या ग्रुप की पोजीशन में चेंज आता है तो हम कहेंगे इनेंशियोमर। अगर एक या एक से ज्यादा में आता है, सभी में नहीं आता, तो हम कहेंगे डायस्टीरियोमर। और डायस्टीरियोमर में भी जब हम एपीमर पढ़ते हैं तो इसका मतलब है कि केवल एक कार्बन की पोजीशन में अगर चेंज है तो वो एपीमर है, बाकी सब सेम रहेंगे। कैसे? देखो, when change is at only one chiral carbon, अगर केवल एक ही कायरल कार्बन पर चेंज होगा तो आप उसे एपीमर कहेंगे। तो अगर बात करें, ये स्ट्रक्चर है डी ग्लूकोज का। अच्छा, हमने इसको डी क्यों बोला है? क्योंकि जो सेकंड लास्ट कार्बन है उस पे जो OH ग्रुप है वो राइट में है, तो उसको डी कहेंगे, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर जो आप देख रहे हैं मिडिल में, ये है डी ग्लूकोज का स्ट्रक्चर, ठीक है। अगर मैं इस डी ग्लूकोज को कंपेयर करती हूँ डी मैनोज से, ये जो स्ट्रक्चर है डी मैनोज की है, अगर मैं इससे कंपेयर करती हूँ तो देखते हैं कि किस तरीके का स्टीरियो आइसोमर है। देखो यहाँ पर ये जो सेकंड कार्बन है, देखो फर्स्ट कार्बन कायरल नहीं है तो उसको कट कर दीजिए, सिक्स कार्बन भी कायरल नहीं है तो उसको भी कट कर दीजिए। बात करेंगे केवल हम इन चार कार्बन्स की, ठीक है। जो सेकंड कार्बन है इसमें OH है लेफ्ट साइड में, लेकिन इसमें राइट में है, तो यानी यहाँ पर चेंज हुआ है, एक पोजीशन पर अब तक चेंज हुआ है। सेकंड की बात करें तो ये लेफ्ट में है, ये भी लेफ्ट में है, नो चेंज। ये राइट में है, ये राइट में है, नो चेंज। ये भी राइट में है, ये भी राइट में है, नो चेंज। यानी कि केवल एक ही पोजीशन पर चेंज हुआ है तो ये होगा एपीमर, ठीक है। अगर मैं इसको कंपेयर करना चाहूं, डी ग्लूकोज को मैं कंपेयर करना चाहूं डी galactose से, तब देखते हैं। तो देखिए अगर मैं बात करती हूँ सेकंड कार्बन की, ये भी राइट में है, ये भी राइट में है, तो नो चेंज। अगर थर्ड कार्बन की बात करती हूँ तो ये लेफ्ट में है, ये भी लेफ्ट में है, तो नो चेंज। फोर्थ कार्बन की अगर मैं बात करती हूँ तो यहाँ राइट में है और ये लेफ्ट में है, यानी कि चेंज यहाँ हुआ है, ठीक है। अगर मैं फिफ्थ कार्बन की बात करती हूँ तो ये भी राइट में है और ये भी राइट में है, यानी कि नो चेंज। तो आप देख सकते हैं इसमें पूरे में केवल ये जो फोर्थ पोजीशन है यहाँ पर चेंज हुआ है, और अगर इसकी बात करूँ तो सेकंड पर चेंज हुआ है, यानी केवल एक ही कार्बन पर अगर चेंज होता है तो वो एपीमर होते हैं। तो इस डी मैनोज को मैं किस तरीके से बोल सकती हूँ, this is the epimer of D glucose at C two, यानी कि कार्बन टू पर चेंज है। और अगर मैं डी galactose को बोलना चाहूँ तो कैसे बोल सकती हूँ, this is the epimer of glucose at C four position. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नेट में भी यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है, तो आपको ध्यान से देखना है कि ये जो डी मैनोज है ये एपीमर है डी ग्लूकोज का, ठीक है, ये एपीमर है डी ग्लूकोज का, और जो डी galactose है वो भी एपीमर है डी ग्लूकोज का। बस पोजीशन का भी आपको ध्यान रखना है कि अगर डी मैनोज की बात करते हैं तो ये एपीमर है सी टू पोजीशन पर, और अगर डी galactose की बात करते हैं तो ये एपीमर है सी फोर पोजीशन पर, ठीक है। तो इस तरीके से हम एपीमर्स की बात करते हैं।
देखिए अगर मैं इस स्ट्रक्चर की बात करूं तो मुझे बताइए क्या ये एपीमर होंगे या नहीं। अगर फर्स्ट कार्बन की बात करें कायरल नहीं है, कट करो। इसकी बात करें कायरल नहीं है तो कट करो। बात करेंगे केवल इन तीन कार्बन की, क्योंकि इसमें ये का, ये कायरल कार्बन है। यहाँ पर भी ये भी कायरल नहीं है, कट करें इसको भी, ये भी कायरल नहीं है, इसको भी हम कट करते हैं, केवल इन तीन की बात करेंगे, ठीक है। तो देखिए इसमें ये जो है आ, ये है राइट साइड में, जबकि ये लेफ्ट में है, तो चेंज तो मिल गया हमें फर्स्ट पोजीशन पर ही। ये भी राइट में है, ये भी राइट में है, यानी कि नो चेंज। ये भी राइट में है और ये भी राइट में है, यानी कि नो चेंज। तो जितने भी कायरल कार्बन हैं उसमें से केवल एक कार्बन, एक कायरल कार्बन की पोजीशन में चेंज है, बाकी सब सेम है, तो ये भी एपीमर है, ठीक है। ये है डी राइबोज का स्ट्रक्चर और ये है डी एराबिनोज का स्ट्रक्चर। तो हम कुछ ऐसे बोल सकते हैं कि ये जो डी एरोबिनोज है, ठीक है, ये जो डी एरोबिनोज है, this is the epimer of D ribose at C, at carbon C two, ठीक है। यानी कि मैं इसको डी एराबिनोज को कैसे लिख सकती हूँ, epimer of, epimer of glucose, epimer of glucose at C two position, ठीक है। तो इस तरीके से हम एपिमर्स को रिप्रेजेंट करते हैं। I hope आपको एपिमर समझ आया होगा। चलिए तो आगे बात करते हैं ऑन साइक्लिक फॉर्म और रिंग फॉर्म। अच्छा, हमें ये क्यों पढ़ना है, क्योंकि अभी हमने स्टीरियो आइसोमर में जब डिफरेंस देखा था, क्लासिफिकेशन हमने देखी थी, तो उसमें हमने एनोमर को भी पढ़ा था। लेकिन एनोमर में ये डिफरेंस है, एपीमर और एनोमर में क्या डिफरेंस है। एपीमर में भी केवल एक ही कार्बन पर चेंज होगा, एनोमर में भी केवल एक ही कार्बन पर चेंज होता है। बस डिफरेंस ये है कि ये जो एपीमर है वो स्ट्रेट चेन के अंदर देखा जाता है, जबकि एनोमर एक साइक्लिक फॉर्म में देखा जाता है, ठीक है। ये स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर जो भी हमने देखी है ये एक चेन के स्ट्रक्चर है, ठीक है, ये एक चेन के स्ट्रक्चर है। तो अगर आप इस चेन में एनालाइज करते हैं और आपको केवल एक ही कार्बन में चेंज मिलता है तो आप उसे एपीमर कहेंगे। लेकिन अगर साइक्लिक फॉर्म हो, जैसे कि यहाँ पर देखिए ये एक साइक्लिक फॉर्म है, ठीक है, इस साइक्लिक फॉर्म में ये जितने भी कार्बन हैं अगर उसमें से केवल एक ही कार्बन की पोजीशन में चेंज है तो आप उसे एपीमर नहीं, अब आप उसे एनोमर कहेंगे। तो साइक्लिक के लिए एनोमर की बात की जाती है। तो अगर बात करें साइक्लिक फॉर्म की, तो कार्बोहाइड्रेट्स के अंदर दो साइक्लिक फॉर्म मिलती हैं। एक होता है सिक्स मेंबर रिंग, यानी कि अगर उसके अंदर सिक्स मेंबर है तो आप उसको कहेंगे पायरन, और अगर पांच मेंबर की रिंग है तो आप उसे कहेंगे फ्यूरन, ठीक है। आपको ये दो दोनों बातें याद रखनी है कि अगर सिक्स मेंबर की रिंग है तो आप पायरन कहेंगे, अगर फाइव मेंबर की है तो आप फ्यूरन कहेंगे, ठीक है।
चेन फॉर्म से साइक्लिक फॉर्म में कन्वर्जन कैसे होता है कि जो सेकंड लास्ट कार्बन है वो फर्स्ट वाले कार्बन से बॉन्डेड करता है और इसको कन्वर्ट कर देता है साइक्लिक फॉर्म में, ठीक है। तो यहाँ पर अगर बात करें, देखिए one member, two, three, four, five, six, यानी ये सिक्स मेंबर की रिंग है तो ये पायरन होगी, ठीक है। ये सिक्स मेंबर की है तो ये पायरन स्ट्रक्चर हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर बात करें, ये डी ग्लूकोज है जो कि चेन की फॉर्म में है और ये डी ग्लूको पायरानोज है क्योंकि ये साइक्लिक फॉर्म में है, और पायरानोज क्यों लगा है क्योंकि ये पायरन स्ट्रक्चर है और ग्लूकोज का है। अब इसमें बीटा क्यों लगा है, ये है एनोमर, ठीक है। जिस तरीके से इनएंशियोमर में हमने दो फॉर्म पढ़ी थी, L form and D form, इसी तरीके से एनोमर में भी हम दो फॉर्म पढ़ते हैं, बीटा फॉर्म और अल्फा फॉर्म। दोनों में डिफरेंस क्या होता है, चलिए बात करते हैं। देखिए ये स्ट्रक्चर जो है आप देख सकते हैं, ये चेन वाली स्ट्रक्चर है डी ग्लूकोज की। डी क्यों बोला है क्योंकि जो सेकंड लास्ट कार्बन है उसमें OH राइट साइड में है तो ये डी ग्लूकोज हो जाएगा, ठीक है। अब देखो, अब ये जो डी ग्लूकोज है उसको साइक्लिक फॉर्म में कन्वर्ट किया है, ये साइक्लिक फॉर्म है और इसमें जो कार्बन की पोजीशन को हम देखें, देखो ये भी साइक्लिक फॉर्म है, इन सभी में सब कुछ सेम है। अगर मैं बात करती हूँ, ये ऑक्सीजन भी सेम है, बिल्कुल सेम है। फर्स्ट को एक बार रहने दे, सेकंड की बात करते हैं तो सेकंड में भी OH नीचे है, H ऊपर है, OH नीचे है, H ऊपर है। थर्ड की अगर बात करें, H नीचे है, OH ऊपर है, H नीचे, OH ऊपर। अगर फोर्थ की बात करें, OH नीचे, OH नीचे, यहां पर CH2OH, CH2OH, सब कुछ सेम है छोड़कर इस फर्स्ट कार्बन को। फर्स्ट कार्बन में आप देख सकते हैं OH नीचे आया है और यहां पर OH ऊपर दिया गया है, यानी जितने भी कायरल कार्बन थे उनमें से केवल एक कायरल कार्बन से जो बॉन्डेड एटम या ग्रुप है उसमें डिफरेंट है, बाकी सभी में डिफरेंट नहीं है। तो अगर ये चेन फॉर्म में होता तो उसको हम एपिमर बोल देते, लेकिन क्योंकि ये साइक्लिक फॉर्म में है तो आप उसे एनोमर कहेंगे, ठीक है। अल्फा बीटा कब कहते हैं, यदि ये OH ऊपर आता है, यदि ये OH ऊपर आता है तो आप उसे कहेंगे बीटा फॉर्म, अगर ये OH नीचे आता है तो आप उसे कहेंगे अल्फा फॉर्म, ठीक है। तो यहां पर भी इसके अंदर दो फॉर्म होती हैं, अल्फा एंड बीटा, और साइक्लिक फॉर्म में इस कार्बन की वजह से एनोमर फॉर्म हुआ है। ये फर्स्ट कार्बन जो है दोनों में इसकी वजह से एनोमर फॉर्म हुआ है तो उसको एनोमर कार्बन भी बोलते हैं, इसको एनोमर कार्बन भी बोला जाता है, एनोमर सेंटर भी बोल सकते हैं या फिर इसको एनोमर कार्बन भी बोल सकते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से ये एनोमर फॉर्म होता है, ठीक है। बात समझ आई इतनी? चलिए, तो हमने स्टीरियो आइसोमर्स कंप्लीट कर लिया है जो भी हमने इसमें देखा था। चलिए तो एक बार बात कर लेते हैं। यस, हमने ये पूरा कंप्लीट कर लिया है। सबसे बात, सबसे पहले बात की हमने स्टीरियो आइसोमर्स क्या होते हैं, यानी जिनका केमिकल फॉर्मूला सेम रहेगा, बॉन्डेड एटम और जो ग्रुप्स हैं वो सेम रहेंगे, लेकिन उनका अरेंजमेंट डिफरेंट अगर हो जाए तो उसको स्टीरियो आइसोमर्स कहते हैं। ये फर्दर दो टाइप के हैं, डायस्टीरियो आइसोमर्स एंड इनएंशियोमर्स। इनएंशियोमर्स में क्या है कि जितने भी कायरल कार्बन हैं उनसे बॉन्डेड एटम की पोजीशन चेंज होगी तो इनएंशियोमर है। अगर सभी की पोजीशन में चेंज नहीं आता तो डायस्टीरियोमर्स है। अगर उसमें से एक में चेंज नहीं आता है तो एपीमर है, अगर वो अपनी चेन फॉर्म में होगा तो ठीक है। और अगर एक ही कार्बन में चेंज नहीं आता लेकिन वो अपनी साइक्लिक फॉर्म में है तो आप उसे कहेंगे एनोमर, साइक्लिक, साइक्लिक फॉर्म में है तो ठीक है। और सिस ट्रांस का डिफरेंस हमने देख ही लिया है कि अगर जो ग्रुप है वो सेम है, यानी कि सेम ग्रुप एक साइड में है तो सिस, अगर वो अपोजिट साइड में है तो trans. So this is about the stereoisomers. अगर मैं बात करूं अपने जो ओवरव्यू हमने देखा था कि कितना हम कर चुके हैं, यस, तो ये टॉपिक हमारा आज कंप्लीट हो चुका है स्टीरियो आइसोमेरिज्म, ठीक है। आगे बात करेंगे optical activity, derivatives of monosaccharides, oligosaccharides and polysaccharides, ये हम फर्दर वीडियोस में करेंगे। आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर से कर देना। Thank you.